The tipping point Malcolm Gladwell. कई बार कुछ आइडिया या प्रोडक्ट अचानक से असाधारण रूप से वायरल हो जाते हैं, फेमस हो जाते हैं। जैसे अमेरिका में हश पपीज के शुरू शुरुआत के साल में उतने पॉपुलर ब्रांड नहीं थे, पर जब कुछ खास समूह के लोगों ने उन्हें पहनना शुरू किया तो वो पॉपुलर हो गए और रातों रात एक ब्रांड बन गए। यानी जो एक साधारण ब्रांड था उससे वो असाधारण बन गया। इस साधारण से असाधारण बनने के परिवर्तन को और जिस खास बिंदु पर ये चेंज आता है उसी को हम टिपिंग पॉइंट कहते हैं। तो आइए इस चेंज को अपने जीवन में लाने के लिए पढ़ते हैं the tipping point by Malcolm Gladwell. जिस प्रकार आज कोरोना का इन्फेक्शन पूरे वर्ल्ड में महामारी बना है, पहले वो केवल चाइना के वुहान में था, फिर संक्रमण चाइना के कुछ और शहरों में फैला, फिर वहां से यूरोप, एशिया, अमेरिका आदि कुछ केसेस पहुंचे। धीरे धीरे कुछ सौ केस, हजार केस, लाखों केस का संक्रमण होने लगा। तो बात आती है वहीं कुछ सौ से हजार से ये जो लाखों केसेस में आने वाला जो चेंज था, यही टिपिंग पॉइंट है। तो ये जो थ्रेशोल्ड होता है कि जिसके बाद वो चीज़ वायरल हो जाती है, उसी को हम टिपिंग पॉइंट कहते हैं। इसको हमने अच्छे से समझ लिया है। अब हम 80-20 के नियम के बारे में जानते हैं कि 20% चीज़ें ज़्यादातर केसेस में 80% कारणों का सही रीज़न बनती है। ढेरों उदाहरण है कि 20% वो लोग कौन हैं जो बात फैलाते हैं और चीज़ें वायरल न्यूज़ बन जाती है। तो यहाँ हम इसे इसी संदर्भ में बात कर रहे हैं कि ऐसे 20% कौन से लोग होते हैं जो किसी चीज़ को पॉपुलर कर देते हैं, वायरल बना देते हैं। तो पहले टाइप के लोग होते हैं कनेक्टर। इन लोगों का नेटवर्क बहुत बड़ा होता है, जैसे कोई सेलिब्रिटी जिसके ट्विटर पर बहुत सारे फॉलोअर हैं, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर, और उसने किसी का कुछ वीडियो या पिक देखा, उसे टैग कर दिया, रिट्वीट कर दिया, तो एक ही झटके में वो न्यूज़ लाखों लोगों तक पहुंच जाती है। तो कनेक्टर जो है वायरल न्यूज़ क्रिएट करने में बहुत हेल्पफुल होते हैं। दूसरे होते हैं सेल्समैन टाइप की पर्सनैलिटीज। इस प्रकार के लोगों की सोच विचार आपको भावनात्मक रूप से प्रेरित करती है किसी विचार या प्रोडक्ट को फैलाने में। सोचो कि आप एक क्लोथ के शोरूम में गए हैं, वहां कोई सेल्समैन विश्वास के साथ कहे, सर ये ड्रेस तो आप पर बहुत ही जच रही है, तो आपका निर्णय प्रभावित होता है उसे खरीदने को लेकर। ऐसे ही लोग सेल्समैन कैटेगरी के लोग होते हैं जो आपको भावनात्मक रूप से किसी आइडिया या प्रोडक्ट की वाहवाही करवाते हैं और वो आपको प्रभावित करते हैं, ये इन्फ्लुएंसर होते हैं। तीसरी कैटेगरी आती है मेवेंस की। ये बाय नेचर बड़े एक्सपर्ट टाइप के लोग होते हैं जिन पर हम भरोसा करते हैं कि चीज़ों की सारी जानकारी डिटेल इन्हें बड़ी बारीकी से पता है। ये सूचनाओं की तह तक जाकर चीज़ के लिए उसके बारे में बड़ी रोमांचक जानकारी देते हैं, उसका प्रचार प्रसार करते हैं, इसमें ये फीचर है, इसमें ये बात है, इसमें ये चीज़ अच्छी है। तो वो जनसाधारण के फायदे की बात को बड़े ही आकर्षक और प्रभावशाली ढंग से फैलाते हैं।
इन लोगों का नेटवर्क तो बहुत बड़ा नहीं होता है, पर जो जो लोग इनके बारे में जानते हैं, इनके नेटवर्क में आते हैं, वो इनकी सलाह पर बहुत विश्वास करते हैं। अगर इन्होंने कह दिया कि ये चीज़ अच्छी है तो वो उसको मान लेते हैं। तो ये जो तीनों वेराइटीज़ हैं, कनेक्टर, सेल्समैन और मैवन्स, ये तीनों लोग इन्फ्लुएंसर हैं। तो अगर हम सौ लोगों के एक समूह में ऐसे तीन लोग बिठा दें जो एक कनेक्टर हो, एक सेल्समैन हो, एक मैवन्स हो, तो ये बाकी सत्तानवे के मुकाबले आपकी सोच को ज़्यादा प्रभावित करेंगे और सूचना को ज़्यादा अच्छी तरीके से फैला देंगे। किसी आइडिया, प्रोडक्ट या सर्विस का फैलने से पहले, वायरल होने से पहले वो क्या खास बात बात होती है जो उसको फैलाने में महत्वपूर्ण होती है? यानी कोई बात ऐसी होती है जो दिमाग पर चिपक जाती है, स्टिक कर जाती है। यानी उन बातों में एक अपील होती है, अपील होती है भावनात्मक। जैसे उसमें कोई हंसी का मैसेज हो, कोई खुशी का मैसेज हो, आप तुरंत फॉरवर्ड कर देते हैं। कोई किसी बात पे सामाजिक गुस्सा हो, सामाजिक घृणा हो, जिम्मेदारी हो, आप तुरंत फॉरवर्ड करते हैं, सबको पता चलना चाहिए इस बात के बारे में। तो ऐसे अनेक भाव या इमोशन जो अपील होती हैं, उन्हें हम फेसबुक, ट्विटर या व्हाट्सएप दूसरे माध्यम से ट्वीट और शेयर करते हैं। हमारे जो डिसीजन है हमारे आसपास के वातावरण से प्रभावित होते हैं। उदाहरण के तौर पे आप घर से ऐसी कैजुअली निकले, या दूसरा संदर्भ है कि आप किसी जॉब के लिए निकले या किसी इंपॉर्टेंट एग्जाम देने के लिए निकले। अब अगर आपके रास्ते में कोई आपसे मदद मांगता है, बहुत हाथ और फैला के मदद मांग रहा है, तो जो जब आप कैजुअली निकले हैं तो आप सोच सकते हैं और ज़्यादातर केस में आप मदद कर देते हैं। पर अगर आप किसी एग्ज़ाम या जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आपका माइंड एक फोकस में है, आपको एक काम करने जाना है, तो आप उस चीज़ को नेग्लेक्ट कर देंगे। तो ऐसे आपके डिसीजन चेंज हो जाते हैं। आपके दिमाग में प्रायोरिटी क्या है, फोकस क्या है। सो, ये बात क्लियर है कि प्रायोरिटी से आपके डिसीजन डिसाइड होते हैं। ऐसे ही रोल प्ले करने से भी बड़ा फर्क पड़ता है। इसका एक उदाहरण समझते हैं कि स्कूल की क्लास में जब किसी हम शैतान बच्चे को क्लास का मॉनिटर बनाते हैं तो वो जिम्मेदार बच्चे की तरह बिहेव करने लगता है। तो अगर ऐसे आइडिया, प्रोडक्ट या सर्विस होते हैं जो आप जब उपयोग करते हो तो वो आपको एक डिफरेंट रोल प्ले का एहसास कराते हैं, देशभक्ति का एहसास कराते हैं, सामाजिक जिम्मेदारी, इंपॉर्टेंट आदमी, सुंदर व्यक्तित्व। तो वो चीज़ जो होती है वो भी आप पसंद करते हैं, उसको आप फॉरवर्ड करते हैं, उस न्यूज़ को आगे बढ़ाते हैं कि बड़ी अच्छी चीज़ है साहब, इससे मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ। ऐसा ही एक फ़र्क पड़ता है कॉन्टेक्स्ट यानी संदर्भ से। संदर्भ यानी कोई एक ऐसी बात जो कि अगर ध्यान दी जाए तो वो चीज़ों को बहुत अच्छे से फैला देती है। जैसे कि एक शहर में अपराध काफ़ी बढ़ गया था, तो वहाँ कॉन्टेक्स्ट क्या था कि वहाँ की पुलिस का जो रवैया था वो अपराधियों के प्रति बड़ा ढुलमुल था, उन्हें सजा का डर ही नहीं था। नए पुलिस कमिश्नर आए, उन्होंने कॉन्टेक्स्ट चेंज किया, उन्होंने बोल दिया कि पुलिस अपराध के विरुद्ध बिल्कुल सख्त रहेगी और कुछ एग्जाम्पल क्रिएट किए, उसके बाद उस शहर में कोई अपराध नहीं हुआ। तो ये कॉन्टेक्स्ट चेंज किया। तो फाइनली कुछ खास टिपिंग पॉइंट के बाद चीज़ें वायरल हो जाती हैं, फेमस हो जाती हैं। कारण है तीन प्रकार के social influencer, connector, salesman and maven. भावनाएं चीज़ों को फेमस और
कराती हैं। प्रोडक्ट की भावना, किसी आइडिया की भावना, किसी सर्विस की भावना और हमारे आसपास का वातावरण हमारी सोच पे, हमारे निर्णय लेने पे फ़र्क डालता है। और अभी आप सुन रहे हैं the tipping point by Malcolm Gladwell. So for more such summaries please like and subscribe mind book.